हे हेलो किसान भाइयों, मैं हूं आपका मछली वाला भैया UNMESH DAHARIYA, fisheries graduate entrepreneur, और आप देख रहे हैं OSCAR fisheries. किसान भाइयों, हर वो मछली पालक जो मछली पालन अभी कर रहा है या फिर करना चाहता है, उसको हमेशा कोई ना कोई फिशरीज एक्सपर्ट यही सलाह देता है कि आप मछली पालन स्टार्ट करने से पहले उसके बारे में बजटिंग कर बजटिंग करिए कि आपका कितना पैसा आपके तालाब के निर्माण में, आपके बच्चों को खरीदने के लिए, आपके फीड में कितना खर्च होने वाला है और ओवरऑल आपके साल के अंत में कितना पैसा, कितना प्रॉफिट आपके जेब में आने वाला है। इसका सारा डिटेलिंग आपको मछली पालन स्टार्ट करने से पहले ही करना चाहिए लिखित रूप में, है ना। तो आज की इस वीडियो में अपन दोस्तों तिलापिया मछली पालन की संपूर्ण बजटिंग करने वाले हैं कि आपको तालाब निर्माण में, आपका सीड में, फीड में और ओवरऑल आपको कितना प्रॉफिट होने वाला है। मेरे बहुत सारे सीनियर हैं, वो मछली पालन डिपार्टमेंट पे कार्यरत हैं, वहाँ पर बहुत सारे फार्मर हैं, अपना जो बजट है वो सर लोग से बनवाते हैं, तो उन्हों उन्हीं लोगों से मैंने भी लिया हुआ है जो ये वैलिड है और प्रूव्ड है कि एक फार्मर से है और आपको बहुत बढ़िया नॉलेज मिलेगा, आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि मछली पालन में कितने पैसे हैं, वो किसमें घुसते हैं और कितना प्रॉफिट आपको होता है। तो दोस्तों तिलापिया मछली पालन का पूरा खर्च और मुनाफा हम लोग कैलकुलेट करके आपको बताने वाला हूं। ये दोस्तों वन हेक्टेयर के तालाब में एक फार्मर भाई ने अपना मछली पालन है वो किया हुआ है। ये छह महीने से उन्होंने स्टार्ट किया है। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों आपका कैपिटल कॉस्ट, मतलब आपके इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में कितना खर्च आया है आपके तालाब निर्माण में। सबसे पहले दोस्तों किसी भी जगह में तालाब खुदाई से पहले हम लोग साफ सफाई करते हैं, तो उस भाई ने चार हजार खर्च किया उसमें। उसके बाद तालाब के निर्माण में टोटल उन्होंने जेसीबी से खुदवाई करवाई है और 1500 पर आवर के हिसाब से उनको 50 घंटा लगभग अप्रॉक्स लगा है, तो इसके हिसाब से पचहत्तर हजार रुपये उनका जेसीबी में खुदाई में खर्च आया। बोरवेल लगवाया उन्होंने, बोरवेल की खुदाई और उसका जो पंप आता है उसका मिला के उन्होंने एक लाख साठ हजार इसमें खर्च किया, ठीक है। स्टोर रूम बनवाया एक ठो फीड रखने के लिए, उसमें उन्होंने एक लाख रुपए खर्च किया। तो इस हिसाब से कैपिटल कॉस्ट है दोस्तों उनका तीन लाख उनचालीस हजार रुपए तक है उनका कैपिटल कॉस्ट में घुस घुसा है, ठीक है। दूसरा दोस्तों आपका आता है ऑपरेशनल कॉस्ट, मतलब आपका तालाब निर्माण के पश्चात जो प्रोसेस होता है उसको अपन बोलते हैं ऑपरेशनल कॉस्ट। इसमें आता है सबसे पहले अपने तालाब में चूना डालते हैं, है ना। तो चूना में दोस्तों उन्होंने दस हजार रुपये खर्च किया। सिंगल सुपर फास्फेट डलवाया, उसमें उन्होंने पंद्रह सौ रुपये खर्च किया। यूरिया में उन्होंने पंद्रह सौ खर्च किया। गोबर डलवाया कम से कम दस टन, एक हेक्टेयर में दस टन तक गोबर है वो लग जाती है, तो आपका दस हजार रुपये गोबर में खर्च हुआ। बच्चा डलवाया दोस्तों उन्होंने पर हेक्टेयर के हिसाब से पच्चीस हजार मोनोसेक्स तिलापिया बच्चा, जिसके एक बच्चे का प्राइस तीन रुपये उनको पड़ा, तो इस हिसाब से उनको पचहत्तर हजार रुपये है वो बच्चा में खर्च हो गया। उसके बाद आता है दाना खर्च। दाना उन्होंने टोटल छह महीनों में दोस्तों दस टन दाना है वो अपने तिलापिया मछली को खिलाई है, तो टोटल उसका कॉस्ट पड़ गया दोस्तों उनको दो लाख तिरासी हजार पाँच सौ रुपये ये उनका दाना का खर्च पड़ गया अप्रॉक्स। उसके अलावा वॉचमैन वॉचमैन रखा था जो उनके घर का ही था, तो उसको उन्होंने दस हज़ार रुपये दिया था, ठीक है। तो इस हिसाब से ऑपरेशनल कॉस्ट को अगर देखा जाए तो टोटल चार लाख ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये है वो उनका, वो पूरा ऑपरेशन को रन करने के लिए उनका खर्च हो गया। तो इन दोनों खर्च को जब मिलाया गया तो टोटल उनका खर्च हुआ दोस्तों सात लाख पचास हजार पाँच सौ रुपये। ये आपका तालाब की खुदाई से लेकर आपके पूरा मछली के harvesting तक टोटल कितना खर्च हो गया, सात लाख पचास हजार पाँच सौ रुपये। अब बात करते हैं कि मेरे किसान भाई ने छह महीने तिलापिया मछली का पालन किया और बाद में कितना प्रोडक्शन हुआ है उसके बारे में जरा डिस्कस करते हैं। बच्चा अपन ने डाला था पच्चीस हजार, उसमें से दोस्तों जो बचा हुआ बच्चा था वो चल अपन मान लेते हैं कि बीस हजार बच्चा है वो आपके छह महीने में पालन करने के दौरान बची है, पांच हजार बच्चे हैं वो मर गए, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हमारा जो harvesting के टाइम अपने मछली का जो भार था वो था 500 ग्राम बच्चा, मतलब 500 ग्राम साइज का आपका मोनोसेक्स तिलापिया है वो छह महीने में आसानी से हो जाता है। तो टोटल बीस हजार को पाँच पाँच सौ से मल्टीप्लाई करते हैं दोस्तों तो अपना जो भार आता है टोटल वो आता है दस टन, मतलब दस हजार किलो का टोटल मछली है वो उनका प्रोडक्शन हुआ है, ठीक। तो पंचानवे रुपये प्राइस से उन्होंने अपने फार्म पर ही अपने मछलियों को उन्होंने सेल किया, जिस पर टोटल उनको पैसे मिले पंचानवे रुपए के हिसाब से नौ लाख पचास हजार रुपये। अब अपन बात करते हैं कि उनको कितना मुनाफा हुआ। मैंने आपको पहले बात किया था कि कितना कॉस्ट उनको लगा था, तो यहाँ पर लिखा हुआ है सात लाख पचास हजार पाँच सौ का उनको जो टोटल खर्चा है वो लगा था। उन्होंने मछलियां सेल करी, नौ लाख पचास हजार का उन्होंने मछलियां सेल करी। तो इसको अगर माइनस किया जाता है, नौ लाख पचास हजार को अपन सात लाख पचास हजार पाँच सौ से माइनस करते हैं तो टोटल उनको कितना मुनाफा हुआ, एक लाख निन्यानवे हजार पाँच सौ, मतलब अप्रॉक्स दो लाख रुपए का उनको फायदा है वो हुआ है। मतलब छह महीने में तिलापिया मछली का पालन करके आप एक हेक्टेयर के तालाब से दोस्तों दो लाख रुपए तक है वो आप कमा सकते हो। ये छह महीने का बस डाटा है, मतलब अगर आप साल भर की बात करें तो आप चार से साढ़े चार लाख रुपए तक आप अपना पैसा है वो कमा सकते हो। दूसरी बात, ये आपकी पहले साल की डाटा है। अगर जैसे जैसे आप एक्सपीरियंस लेते जाते हो मछली पालन का तो आपका मछलियों का सर्वाइवल रेट भी बहुत बढ़िया आता है और मछलियों का भार भी आप छः महीनों में आसानी से छः सौ से सात सौ ग्राम तक है वो आप आसानी से ले जा सकते हो। तो एक्सपीरियंस के साथ साथ आपका प्रॉफिट भी बढ़ता है और आपकी जेब में ज़्यादा पैसे हैं वो आते हैं। तो ये रहा आज का वीडियो। अगर पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा किसान भाइयों, और अपने फार्मर भाई को इसको शेयर भी कर दीजिए। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, और अगर आपके दिमाग में कुछ भी डाउट हो उसको नीचे कमेंट करिए। तो यार ये रहा आज का वीडियो, मिलते हैं अगले वीडियो में किसान भाइयों। तब तक के लिए बड़ों का सम्मान करिए, छोटों को प्यार करिए और खुद का ढेर सारा ख्याल रखिए। Thank you, thanks for watching.